हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आ चुका है दोस्तों हमारे पास रेडमी का सबसे लेटेस्ट बजट फ़ोन। पहले साल मतलब पिछले साल लॉन्च हुआ था दोस्तों Redmi 12 5G और इस साल लॉन्च हो चुका है दोस्तों Redmi 13 5G। तो 12 5G के बाद आ चुका है दोस्तों 13 5G। तो इस वीडियो में मैं इसकी Unboxing करके आपको दिखाऊंगा Amazon Sale Unit के अंदर जो आपको कैसे Features देखने को मिलते हैं, मतलब सभी में सेम है, बाकी अमेजन से मैंने ये ऑर्डर किया है। तो दोस्तों इसके अंदर आपको कैसे Features मिलते हैं और आपको जो है मतलब आपको ये स्मार्टफोन कैसा मिलता है, क्या क्या खूबियाँ क्या क्या कमियाँ हैं, तो जानने के लिए वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। आपको इसको खरीदना चाहिए नहीं खरीदना चाहिए। प्राइसिंग के बारे में बात करें तो अट्ठारह हज़ार का बॉक्स पे रेट है, लेकिन ये आपको चौदह हज़ार में मिल जाएगा। तो फोर्टीन थाउजेंड प्राइस है। पहले Redmi 12 5G अभी भी मतलब ग्यारह बारह हज़ार के आसपास मिल रहा है, तो प्राइस और बढ़ गया दो तीन हज़ार रुपये। तो जो है दोस्तों जैसे आप इसको अनबॉक्स करते हैं, चलिए देखते हैं क्या क्या मिलता है। तो मिनी बॉक्स में सिम इजेक्टर टूल है, फिर कुछ यूज़र मैनुअल आपको मिल जाते हैं इस तरीके से। एक दिया गया है सिंपल ट्रांसपेरेंट कवर। बाकी जो है पिछले साल Redmi 12 5G के साथ जो है कवर थोड़ा ज़्यादा बढ़िया था। इसके बाद फ़ोन मिल जाता है जो जो है दोस्तों इसके बाद डिटेल लुक हम अभी देखेंगे इसका। टाइप सी केबल दी गई है जिसकी लेंथ और क्वालिटी आपको दोनों काफ़ी बढ़िया मिलती हैं। बाकी मेरी पर्सनली जो एक्सपीरियंस जो है इसके साथ रेडमी की केबल्स काफ़ी लंबी चल जाती है तो दिक्कत नहीं होती। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है ये 33 वॉट का एक चार्जर। अब ये चीज़ जो है दोस्तों मुझे इसके अंदर मतलब नॉर्मल टाइप की लगी, क्योंकि चार्जर पहले से तो इंप्रूव है। पहले आपको मिलता था साढ़े बाईस वॉट के आसपास Redmi 12 5G के साथ, और इसके साथ अब मिल रहा है दोस्तों 33 वॉट का। तो थोड़ा सा बेटर तो है, लेकिन जो है मतलब थोड़ा और ज़्यादा बेटर होना चाहिए था। कम से कम 45 वॉट का चार्जर तो होना चाहिए था, क्योंकि प्राइसिंग भी अब जो है बढ़ चुकी है चौदह हज़ार, तो वो चीज़ थोड़ी और बेटर होती तो काफ़ी बढ़िया रहता। तो पहले से तो अपडेट हो चुका, लेकिन प्राइसिंग बढ़ गई, तो उस हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स है ना वो आपको एवरेज टाइप के मिल जाते हैं, क्योंकि आजकल जो है आठ दस हज़ार के फ़ोन्स में भी आपको जो है मतलब आठ हज़ार के फ़ोन्स में भी आपको ऐसा चार्जर मिल जाता है, पैंतालीस वॉट के भी चार्जर आपको देखने को मिल जाते हैं दस हज़ार के बजट में। चलिए बात करते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में बॉक्स के कंटेंट्स में। तो ये स्मार्टफोन मुझे नॉर्मल टाइप का लगा। तो दोस्तों Redmi 13 5G के अंदर आपको जो डिज़ाइन मिलता है वो काफ़ी बढ़िया मिल जाता है। सबसे मेन चीज़ जो है ना इसके अंदर आपको दोस्तों डिज़ाइन की जो क्वालिटी दी गई है वो बहुत ही बढ़िया मिलती है। ग्लास डिज़ाइन मिलता है गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ। इस तरीके के डिजाइन में आपको दो कैमरे दिए गए हैं, तीसरे सर्कल सर्कल में जो है आपको फ्लैश लाइट मिल जाती है, तो आईफोन टाइप का जो है कैमरा इसके अंदर आपको मिल जाता है डिजाइन में। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको पैटर्न कैसा मिलता है वो चीज़ मैं आपको करीब से दिखाता हूँ। कलर वगैरह जो है दोस्तों इसका आप देख सकते हैं, ये कुछ इस तरीके से आपको मिलता है। बाकी इसमें आपको जो है पैटर्न इस तरीके से देखने को मिलता है। जब आप इसको लाइट के अंदर ऐसे मूव करेंगे तो ऐसे डिजाइनिंग आपको देखने को मिलती है जो कि काफी बढ़िया लगती है। सबसे मेन चीज तो डिजाइन की क्वालिटी काफी बढ़िया है और इन हैंड फील भी जो है ना इस फोन की काफी प्रीमियम है लग रहा है, काफी प्रीमियम फोन, काफी सॉलिड लग रहा है। अब ऐसा तो नहीं है ओप्पो की तरीके से इस पर बुलेट चढ़ा दे, ट्रैक्टर चढ़ा दे, तो वो वाली बात तो नहीं है, लेकिन दोस्तों फिर भी क्वालिटी काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। और जो है दोस्तों मैं आपसे ये कहूँगा तो कोई सा भी आप फ़ोन खरीदे, बिल्ड क्वालिटी अच्छी हो तो उस पर कभी भी ऐसा एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश मत करना, क्योंकि नुकसान आपका ही होना है। क्योंकि कई बार जो दोस्तों फ़ोन बच भी जाता है, लेकिन ज़्यादातर जो है फ़ोन ख़राब हो जाता है, तो उसमें आपको दिक्कत हो जाएगी। क्या भी पता चला नया फ़ोन खरीदा और उस पर बुलेट चढ़ा के देख रहे हैं, जैसा ओप्पो के F twenty seven pro plus के साथ जो है दोस्तों आपने वीडियोस कई सारी देखी होंगी तो वो चीज़ जो है दोस्तों आपको देखने को मिलती है। तो आप जितना बचा के रखेंगे अपना फ़ोन उतना ही बढ़िया है। ऐसा फालतू के एक्सपेरिमेंट ना ही करें तो ही बढ़िया है। वो चीज़ जो है दोस्तों सिर्फ जो एक्सपेरिमेंट के टाइप के मतलब ऐड के टाइम में ही जो है अच्छी लगती है। बाकी दोस्तों इसके अंदर आपको जो है डिस्प्ले जो मिलती है वो कैसे मिलती है वो चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। तो इसके अंदर आपको सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस के आसपास डिस्प्ले मिल जाती है। शाओमी हाइपर ओएस इसके अंदर आपको मिल जाता है। I P S full H D plus display इसके अंदर आपको दी गई है। तो दोस्तों यूजर इंटरफेस जो है इसके अंदर आपको कुछ इस तरीके से मिलता है। आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। चलाने में दोस्तों रेडमी के दूसरे फोन्स की तरह ये भी काफी बढ़िया आपको मिल जाता है, तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये चीज़ दोस्तों इसके अंदर आपको जो है काफी अच्छी मिल जाती है। मुझे पर्सनली भी एक्सपीरियंस काफी बढ़िया लगता है रेडमी के फोन्स को यूज करने का। बाकी दोस्तों आपको कैसा लगता है, आपने पहले यूज करें या फिर नहीं, कमेंट करके बताइएगा। अडेप्टिव ब्राइटनेस जो है दोस्तों मैं इसकी ऑफ कर देता हूँ ताकि बिल्कुल फुल ब्राइटनेस पर आपको पता लग जाए डिस्प्ले की क्वालिटी कैसी है। रिफ्रेश रेट इसके अंदर आपको मिलता है दोस्तों 120 हर्ट्ज। तो जो स्मूथनेस है ना फोन को यूज करने की वो आपको काफी बढ़िया मिल जाती है। एक्सपीरियंस काफी ज्यादा स्मूथ है, ज्यादा रिफ्रेश रेट होने की वजह से। तो ये चीज़ इसके अंदर आपको काफी बढ़िया मिलती है। बाकी कलर्स वगैरह कैसे हैं डिस्प्ले को लेकर, डिजाइन कैसा और जो है ब्राइटनेस को लेकर कोई दिक्कत लग रही है फिर नहीं, वो चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। तो इसके अंदर आपको पंच होल कैमरा वाला दोस्तों डिजाइन दिया गया है। एजिस बेजल्स जो है दोस्तों आपको ठीक ठाक काफी कम मिल जाते हैं। बस थोड़ी सी चिन जो है ना और ज्यादा छोटी हो जाती है तो और भी बढ़िया हो जाता, तो वो चीज़ जो देखने को मिलती है, मतलब बहुत ज्यादा बड़ी भी नहीं है। अभी टेक्नो के फोन की मैंने Unboxing करी थी कल परसों में ही, टेक्नो स्पार्क ट्वेंटी प्रो सोलह हजार का, उसमें तो काफी बड़ी चिन मिलती है, तो वैसी भी दिक्कत नहीं है। लेकिन जो है दोस्तों इसके अंदर आपको कलर्स वगैरह जो है काफी बढ़िया मिलते हैं, ब्राइटनेस अच्छी मिल जाती है, रिफ्रेश रेट सही है। हाँ अगर एमोलेड डिस्प्ले होती तो और मजा आ जाता, लेकिन जो है दोस्तों आईपीएस डिस्प्ले मिलती है। बाकी कलर्स वगैरह को लेकर, ब्राइटनेस को लेकर आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। और जो दोस्तों आपको एक्सपीरियंस काफी बढ़िया मिलने वाला है, क्योंकि क्वालिटी वाइज जो है डिस्प्ले इसकी मुझे पर्सनली काफी सही लग रही है, ऐसी कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं लग रही। अगर होती तो मैं आपसे शेयर कर देता। तो वो चीज़ जो है दोस्तों देखने को मिलती है, ब्राइटनेस भी सही है, कलर्स भी सही है और साइज भी आपको बढ़िया मिल जाता है। बस बस अगर चिन का साइज थोड़ा और ज्यादा छोटा हो जाता ना तो और मजा आ जाता। लेफ्ट साइड से देखेंगे यहाँ पे आपको सिम की ट्रे दी गई है, फ्रेम आपको ऐसी क्वालिटी में मिलता है, ना तो फिंगरप्रिंट्स देखने को मिलते हैं ना स्क्रैचेस आएंगे, काफी सॉलिड मिलता है। और जो है दोस्तों सिम की स्लॉट जो आपको मिलती है डेडिकेटेड तो नहीं मिलती, लेकिन दो सिम कार्ड आप लगा सकते हैं फाइव जी के, या फिर दो सिम कार्ड, एक सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड, या फिर दो सिम कार्ड, मतलब तीनों चीजें एक साथ नहीं लगेंगी। तो ये चीज आपको देखने को मिलती है। हाइब्रिड सिम स्लॉट इसके अंदर आपको देखने को मिलता है दोस्तों, हाइब्रिड। नीचे की साइड से दोस्तों आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको चार्जिंग पोर्ट, स्पीकर और माइक दिया गया है। हेडफोन जैक नीचे की तरफ नहीं है, किसी फोन में नीचे की तरफ स्पीकर आ जाता है, मतलब किसी फोन में ऊपर की तरफ स्पीकर चले जाता है, तो वो चीज़ जो डिफरेंट डिफरेंट सभी में देखने को मिलती है। साइड में आप देखेंगे वॉल्यूम के बटन और पावर का बटन है, फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड में ही है पावर के बटन के अंदर। ऊपर की साइड से देखेंगे तो I R blaster दिया गया है दोस्तों और हेडफोन जैक मिल जाता है। तो I R blaster ये चीज़ काफी बढ़िया है, टीवी एसी वगैरह चला सकते हैं इससे आप, तो ये खूबी इसके अंदर आपको काफी बढ़िया मिल जाती है रेडमी के और दूसरे फोन्स के तरीके से। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको जो है रैम और स्टोरेज कितनी दी गई है, तो इसका जो बेस वेरिएंट है ना वो आपको मिलता है छह जीबी रैम एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज के साथ। तो पहले जो आपको बेस वेरिएंट में जैसे ट्वेल्व ट्वेल्व फाइव जी के अंदर मिलती थी चार जीबी रैम एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज, लेकिन इसके अंदर आपको बेस वेरिएंट में मिलती है छह जीबी रैम एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज। तो रैम जो है आपको लेकर मतलब दिक्कत नहीं होगी, चार जीबी रैम वाला फोन अब आपको देखने को नहीं मिलता थर्टीन सीरीज में।
13 5G के अंदर। और जो दोस्तों इसके अंदर आप देख सकते हैं फ्री स्टोरेज आपको इतनी मिल जाती है। एंड्रॉइड का कौन सा वर्जन मिलता है वो चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों। इसके अंदर आपको तो यहाँ पे जो है एंड्रॉइड का बिल्कुल ही लेटेस्ट वर्जन दिया गया है, एंड्रॉइड 14 आपको मिल जाता है इसके अंदर। इसके अलावा दोस्तों इसके अंदर आपको रैम एक्सपेंशन का भी ऑप्शन मिल जाता है बाकी सभी फोन्स के तरीके से, तो रैम और बढ़ा सकते हैं, छह जीबी बाय डिफॉल्ट है, छह जीबी और बढ़ जाएगी। तो एंड्रॉइड 14 आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से स्पेस के मजे ले सकते हैं, रॉकेट वगैरह उड़ा सकते हैं, तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया है। इसके अलावा दोस्तों बात करें इसके कैमरे के बारे में तो वन जीरो एट एम पी का इसके अंदर आपको मेन कैमरा मिलता है दोस्तों बैक साइड पर। अब ज़्यादा कैमरे नहीं है लेकिन जो मिलते हैं आपको क्वालिटी में काफ़ी तगड़े मिल जाते हैं, कलर्स वगैरह आपको बहुत ही बढ़िया देखने को मिलते हैं। तो कैमरा तो मुझे पर्सनली इसका प्राइस के हिसाब से काफ़ी बढ़िया लगा। अगर आपको कैमरा बढ़िया चाहिए तो वो चीज़ इसके अंदर आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। कैमरे को एक्सपीरियंस आपको जो है मतलब काफ़ी बढ़िया मिल जाएगा इसके कैमरे का एक्सपीरियंस, तो कैमरा काफ़ी बढ़िया है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो पाँच हज़ार तीस एम एच के आसपास इसके अंदर आपको बैटरी मिलती है। एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप आराम से मिल जाएगा, वो चीज़ काफ़ी बढ़िया है। और जो दोस्तों चार्जर तैंतीस वॉट का मिलता है। प्रोसेसर के बारे में बात करें तो इसके अंदर आपको Snapdragon four gen two A processor मिलता है। अब दोस्तों रेट के हिसाब से जो इसके अंदर आपको प्रोसेसर दिया गया है ठीक ठाक मिल जाता है। बस मैं आपसे यही कहूँगा, जैसे अगर आपको परफॉर्मेंस की वजह से ही फोन खरीदना है, प्रोसेसर ही आपको बहुत ज़्यादा बढ़िया चाहिए, तो इस बजट के अंदर जो है मतलब चौदह हज़ार के बजट के आसपास तो और दूसरे ऑप्शंस भी आपको देखने को मिलते हैं, तो मैं उनके साथ भी इसका कंपैरिजन करने की कोशिश करूंगा। बाकी इसके अंदर आपको डे टू डे यूज़ में आपको थोड़ी बहुत गेमिंग करनी है तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी, परफॉर्मेंस आपको ठीक ठाक मिल जाएगी। बस अगर आपको गेमिंग के पर्पज से ही फोन लेना है तो इस बजट के आसपास और भी ऑप्शंस हैं, तो उनके साथ मैं कंपैरिजन करने की कोशिश करूंगा। दोस्तों आपको जो है दोस्तों किसके साथ इसका कंपैरिजन कर, देखना है आपको जो है मतलब कमेंट करके बता दिएगा मुझे, मैं आपकी वीडियो पसंद की मतलब जो है लाने की कोशिश करूंगा। इसके अलावा दोस्तों ये सारी खूबियां कमी आपको मिलती है Redmi 13 5G के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, मुझे जो ये स्मार्टफोन कैसा लगा कैसे नहीं, क्या चीज़ इसके अंदर आपको बढ़िया मिलती है। तो दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है, दिक्कत आपको नहीं होगी, बढ़िया डिस्प्ले के लिए आप इसको ले सकते हैं। दूसरी खूबी डिजाइन काफ़ी बढ़िया दिया गया है, क्वालिटी में भी लुक वाइज भी काफ़ी अच्छा, काफ़ी डिसेंट सा है दोस्तों। तीसरी खूबी इसके अंदर आपको कैमरा बढ़िया दिया गया है। चौथी खूबी इसके अंदर आपको बैटरी सही मिल जाती है और जो दोस्तों रैम और स्टोरेज भी सही है, परफॉर्मेंस भी आपको सही मिल जाती है। तो सभी चीज़ों में क्वालिटी वाइज काफ़ी बढ़िया है। बस थोड़ी सी अगर इसकी प्राइसिंग जो है ना साढ़े बारह हज़ार के आसपास हो जाती ना तो और भी मज़ा आ जाता। तो प्राइसिंग मुझे थोड़ी सी ज़्यादा लगी पंद्रह सौ रुपये से। और दूसरी चीज़ ये चार्जर थोड़ा और ज़्यादा फास्ट होना चाहिए था। तो ये चीज़ें तो जो है मतलब दो चीज़ें तो मुझे लगी कि हाँ भाई ये चीज़ थोड़ी और बेटर होती ना तो काफ़ी बढ़िया रहता। बाकी अगर आपको बजट की दिक्कत नहीं है, तैंतीस वॉट के साथ आपका काम चल जाएगा चार्जर के साथ, तो आप जो है ज़रूर से इस फोन को खरीद सकते हैं। आपको ये कैसा लगा जरूर बताइएगा दोस्तों। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं सब्सक्राइब नहीं करेगा तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप और फेसबुक पर। चलिए मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।